किराना दुकानदार परियावरण को ध्यान में रखते हुए कैसे पाकेजिंग करें, जिससे परियावरण को सुरक्षित रखने की कड़ी में उनका भी एहम योगदान रहे। दुनिया भर में उत्पादित सभी प्लास्टिक का लगभख 60 प्रतिशत खाद्य प्लास्टिक के लिए उपयोग किया जाता है। दुनिया भर के वैग्यानिक और कार्यकरता पैकेजिंग में प्लास्टिक पे प्रतिबंद लगाने की वकालत कर रहे हैं क्योंकि ये नॉन बायो डिग्रेडेबल है इसे ना तो जलाया जा सकता है और ना ही रिसाइकल किया जा सकता है भारत सरकार भी किराना शॉप पर या अन्यकारणों के लिए पॉलिथिन बान कर चुकी है ऐसे में आप भी अपनी शॉप पर सामान पैक करने के लिए किस तरह से पैकेजिंग करें जिदें अपना कर आप भी परियावरण और आपके स्वास्त के लिए कुछ बहतर कर सकते हैं कोशिश करें कि अपनी दुकान का वो सामान जो प्लास्टिक के कंटेनर में रखा है उसे ग्लास के कंटेनर में डाल दें क्योंकि प्लास्टिक आपके स्वास्ते को हर तरीखे से नुकसान पहुचाता है इसे जितना हो सके नजर अंदास करें ग्लास हाला की थोड़ा महगा पड़ता है साथ में इसकी देखरेक में थोड़ी सावधान ही रखनी पड़ती है लेकिन ये आपके स्वास्ते को नुकसान नहीं पहुंचाता, साथ ही पर्यावरण के लिए भी ठीक है और गेनिक कपड़ा आजकल सरकार भी पॉलिथीन की जगे कपड़े का थैला यूज करणी की सला दे रही है इसे में आप डिसाइट कर सकते हैं कि आप किस तरह से कपड़े का थैला बना कर अपनी ग्राहकों को सामान पैक करके देते हैं पॉलिथीन के मुकाबले कपड़े का थैला थोड़ा महगा पड़ेगा इसके लिए आप ग्राहकों से अलग से पैसे ले सकते हैं इसके अलावा आप गन्ने के कंटेनर, पॉली कोटेट क्राफ्ट पेपर कंटेनर, पेपर बैग, पुना प्रयोज ये प्लास्टिक बैग आधि को अपनी शॉप पर यूज कर सकते हैं इससे आपकी शॉप पर आने वाले लोगों में जाग रुखता आएगी साथ ही आप भी परियावरण को सुरक्षित रखने में अपना योगदान दे सकते हैं किराना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए हमें फॉलो करते रहें